तो हाय दोस्तों, आज हम पढ़ेंगे विशेष न्यायालय अधिनियम 2011। एक बार अपन पहले ही पढ़ चुके हैं, लेकिन इस बार बहुत ही स्मार्ट तरीके से पढ़ेंगे और इसमें जो क्वेश्चन है, चालीस बयालीस क्वेश्चन जो भी हैं उसके आंसर में भी यहाँ पे आपको हल कराऊंगा, ठीक है। तो इसमें टोटल 26 धाराएं हैं। मैंने जैसे कहा था कि एक थीम आपके पास होनी चाहिए, एक ब्रीफ एक्ट की होनी चाहिए। तो इसमें टोटल 26 धाराएँ हैं जो चार अध्यायों में डिवाइड हैं, ठीक है। और इसमें जो अधिनियम संख्यांक है इसका आठ है और सात फरवरी 2012 को यह अधिनियमित हुआ, इसको राष्ट्रपति की जो है स्वीकृति मिली, <coughs> ठीक है। और 10 फरवरी को पहली बार गजट में प्रकाशित हुआ और 15 फरवरी, ठीक है, 2012 से ये जो है लागू है। तो दोस्तों इस तरीके से <coughs> हमने तीन डेटें इसकी हैं, इनको याद कर लिया, ठीक है। अब आते हैं अध्याय प्रारंभ में, जैसे कि अन्यथा अन्य मतलब एक्टों में होता है, इसमें शुरू की दो धाराएं पहले अध्याय में है। नाम क्या है इसका, तो मध्य प्रदेश विशेष न्यायालय अधिनियम 2011 है, संपूर्ण मध्य प्रदेश पे इसका, इसको जरूर याद रखना क्योंकि पूरा संपूर्ण भारत कोई भी बना देख के लगा देता है। तो ये चूंकि एमपी का एक्ट है इसलिए संपूर्ण मध्य प्रदेश पे ये लागू है, ठीक है। प्रवृत्त मैंने बता दिया आपको कि पंद्रह तारीख से प्रवृत्त हुआ है, ठीक है। इस अब आती हैं परिभाषाएँ, तो पाँच छः परिभाषाएं हैं। तो अधिनियम से अभिप्रेत है भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठासी। जहाँ भी जो है अधिनियम की बात होगी तो भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठासी इसके अंतर्गत जो है आएगा। अब प्राधिकृत व्यक्ति से कौन आता है दोस्तों, तो इसके अंतर्गत धारा चौदह के प्रयोजनों के लिए उच्च न्यायिक सेवा का कोई सेवारत अधिकारी, कहाँ का अधिकारी, उच्च न्यायिक सेवा का सेवारत अधिकारी, ठीक है। और वो क्या हो, या तो सेशन न्यायाधीश हो या अपर सेशन न्यायाधीश हो या रह चुका हो, ठीक है, तो वो ही प्राधिकृत अधिकारी कहलाएगा। पहले उच्च न्यायिक सेवा में हो और अगर वो चाहता और मतलब वर्तमान में सेशन न्यायाधीश हो या रहा हो, ठीक है। इस तरीके से संहिता से सीआरपीसी हमारी है। और घोषणा, घोषणा क्या कहलाएगी, धारा पाँच के अधीन जो घोषणा की जाती है वो घोषणा जो है मानी जाएगी। अपराध से अभिप्रेत है आपराधिक अवचार का ऐसा अपराध जो अधिनियम की धारा तेरह एक इंगा, माने अपराध से अभिप्रेत यहाँ पर क्या है, अलग से अपराध की परिभाषा दी गई है। अपराध अवचार का ऐसा अपराध जो भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम की धारा तेरह एक इंगा को या तो स्वतंत्र रूप से अधिनियम के किसी अन्य उपबंधों के या भारतीय दंड संहिता के किसी उपबंध के साथ संयुक्त रूप से लागू करने के लिए प्रेरित करता है, या तो अकेला ही या अन्य अपराधों के साथ मिलकर बनाता है, तो वो क्या है, अपराध है। विशेष न्यायालय क्या है, धारा तीन में बताए गए हैं, वो जो है विशेष न्यायालय है। अब इसमें यह है कि कुछ ऐसे शब्द हैं जो इस अधिनियम में प्रयोग किए गए हैं और उनके अर्थ परिभाषा में नहीं बताए गए हैं, लेकिन अगर भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम में उनके अर्थ बताए गए हैं या सीआरपीसी में बताए गए हैं तो उसके यही अर्थ यहाँ पे माने जाएंगे।
आता है अध्याय दो, विशेष न्यायालय की स्थापना। तो विशेष न्यायालय की स्थापना कौन करेगा? तो तुरंत विचारण के लिए कौन करेगा? राज्य सरकार करेगी, ठीक है। राज्य सरकार काय के लिए करेगी? मामलों के तुरंत विचारण के लिए जितनी जितनी आ, वो आवश्यक समझे उतने कर सकती है, कोई बाध्यता उस पर है नहीं। तो इसका अध्यक्ष कौन होगा? इस को अध्यक्ष जो होगा वो उच्च न्यायालय की सहमति से राज्य सरकार द्वारा नियुक्त किया जाएगा और वो कोई न्यायाधीश होगा, ठीक है। लेकिन कोई भी व्यक्ति विशेष न्यायालय का न्यायाधीश बनने के लिए योग्य नहीं होगा अगर वह उच्चतर न्यायिक सेवा का सदस्य ना हो और जो राज्य में सत्र न्यायाधीश या अपर सत्र न्यायाधीश ना हो या ना रहा हो, ठीक है। या तो उसको वर्तमान में क्या होना चाहिए, सत्र न्यायाधीश या अपर सत्र न्यायाधीश होना चाहिए या पहले रहा हो और उच्च न्यायिक सेवा का जो है सदस्य हो, ठीक है। आती है धारा चार, विशेष न्यायालय द्वारा मामलों का संज्ञान। तो दो तरीके से लिया जाएगा, एक तो जब उनके समक्ष कोई संसित किया जाए कोई परिवाद उसका तब, या धारा दस के अधीन उन्हें अंतरित करे हाई कोर्ट कोई मामला, तब वो उसका जो है संज्ञान ले पाएंगे, ठीक है। आती है धारा पाँच, इस अधिनियम के अधीन विचार किए जाने वाले मामलों की घोषणा। तो घोषणा कौन करेगा? तो कि जब राज्य सरकार को प्रथम दृष्टया माना पहले ही नज़र में देखने से लगता है या विश्वास करने का कारण होता है, हो जाता है कि कि ऐसे किसी अपराध के समुचित कारण हैं, समुचित आधार हैं, ठीक है। ऐसे व्यक्ति ने कोई अपराध किया है जो लोक पद धारण कर चुका है या धारण कर रहा है, या अधिनियम यानी वही भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम की धारा दो के अर्थ में लोक सेवक है या रह चुका है, ठीक है। <clears throat> तो वो उपरोक्त विश्वास किया है घोषणा कर सकता है कि ये जो मामला है कि इस मामले का विचारण कहाँ किया जाएगा, स्पेशल कोर्ट के अंतर्गत किया जाएगा और ये भ्रष्टाचार संबंधित मामला है, ठीक है। तो इसका सरकार, राज्य सरकार घोषणा कर सकती है और ऐसी घोषणा किसी भी न्यायालय में प्रश्नगत भी जो है नहीं की जाएगी। तो इसका मतलब ये है कि न्यायालय घोषित कर देगा कि अब ये मामला जो है इस अधिनियम के अंतर्गत आता है और इसकी सुनवाई विशेष न्यायालय में भी होगी, अन्यथा किसी न्यायालय में <clears throat> नहीं होगी, ठीक है। धारा पाँच इस प्रकार की घोषणा करती है। अब घोषणा का प्रभाव क्या होगा? घोषणा तो होगा ही भाई। तो ऐसी घोषणा कर दिए जाने पर संहिता का में किसी बात के होते हुए भी, ठीक है, अब वो मामला फिर कहाँ होगा? इसी विशेष न्यायालय में चलेगा, अन्यथा किसी न्यायालय में वो नहीं चलेगा। घोषणा हो गई कि ये उसी में जाएगा तो फिर उसी में जाएगा, ठीक है। जहाँ धारा पाँच के अधीन कोई घोषणा किसी ऐसे अपराध से संबंधित है जिसके संबंध में पहले ही अभियोजन संशोधित किया जा चुका है, जैसे मान लो सुनो कहीं लंबित है, इसकी घोषणा के पहले ही वो मामला कहीं भी आ, चल गया है, कोई और कोर्ट में लग गया है रेगुलर कोर्ट में, तो वो मामला उठ के अंतरित हो जाएगा और विशेष न्यायालय को प्राप्त हो जाएगा, ठीक है।
अपराधों के विचारणा के बारे में विशेष न्यायालयों की अधिकारिता क्या होगी, ठीक है। तो विशेष न्यायालय की किसी ऐसे व्यक्ति को मुख्य आरोपी मुख्य आरोपी जो मेन आरोपी है, षड्यंत्र करता है, जिसने मिलकर षड्यंत्र किया, दुष्प्रेरक के रूप में विचारण करने की अधिकारिता होगी। तीनों का विचारण कर सकते हैं, जिसने दुष्प्रेरित किया उस अपराध को करने के लिए, जिसने साथ में षड्यंत्र किया और जिसने अपराध किया है वो तो है ही है, ठीक है। धारा पाँच के अधीन घोषणा की गई वह उन समस्त व्यक्तियों का संहिता के अनुसार एक ही विचारणा में उनके तो सबका एक साथ विचारणा वो है कर सकता है, ठीक है, मुख्य आरोपी का, षड्यंत्रकर्ता का और दुष्प्रेरक का, ठीक।
हम पढ़ेंगे धारा आठ विशेष न्यायालय की प्रक्रिया और शक्तियाँ, ठीक है। तो विशेष न्यायालय कौन सी प्रक्रिया का फॉलो करेगा? तो मजिस्ट्रेट के समक्ष जो वारंट मामलों में, संस्थित मामलों में विचारण की प्रक्रिया होती है, वही ट्रायल यहाँ पे जो है होगी। और सीआरपीसी के और जो अपना भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठासी है, उसके जो है उपबंध लागू होंगे जहाँ तक कि वो इससे असंगत ना हो, ये उपधारा दो में लिखा है, ठीक है। और जब कोई दो दोषी पाया जाता है तो उसको विधि द्वारा प्राधिकृत दंड देने के लिए जो है वैध होगा इसका न्यायाधीश, ठीक है। अब नौ करती है विशेष न्यायालय के आदेशों के विरुद्ध अपील। तो दोस्तों विशेष न्यायालय के आदेशों के विरुद्ध अपील, दंडादेश, आदेश, ठीक है, या निर्णय के विरुद्ध अपील या पुनरीक्षण केवल और केवल हाई कोर्ट में होगा और तीस दिन के अंदर होगा। लेकिन अगर हाई कोर्ट को लगता है कि ये पर्याप्त कारण था कि ये तीस दिन में क्यों लेट हो गया, तो तीस दिन के बाद भी जो है वो अपील स्वीकार, मतलब अपील स्वीकार नहीं, सॉरी, अपील की अनुमति दे सकता है कि आप जो है अपील करें, ठीक है। अगर स्वीकार कर ली तो फिर तो वो तो पलटा ही आएगा निर्णय। तो अनुमति अलग चीज़ है और स्वीकार होना अलग चीज़ है। मामलों का अंतरण तो उच्च न्यायालय एक विशेष न्यायालय से दूसरे विशेष न्यायालय में आवश्यकता पड़ने पर जो है मामलों का अंतरण कर सकता है। किसी विचारण को स्थगित करने के लिए विशेष न्यायालय का आबद्ध नहीं होना, ठीक है। कोई भी विशेष न्यायालय, ठीक है, किसी भी प्रयोजन के लिए तब तक स्थगित नहीं किया जाएगा, ठीक है, जब तक लिखित कारणों के द्वारा ये न्याय हित में आवश्यक न हो, बहुत ही ज़्यादा न्याय के हित में आवश्यक ना हो, तब तक स्थगन नहीं किया जाएगा। क्यों? क्योंकि इस अधिनियम को उद्देश्य ही तुरंत विचारण है, जल्द से जल्द न्याय देना है, ठीक है। और ये न्यायालय को ये प्रयास करना है कि एक वर्ष के भीतर मामले को निपटाना है, ये चीज़ आप याद रख लेना, ठीक है। स्थगित तब तक नहीं किया जाएगा जब तक अभिलिखित लिखित कारण ना हो, पर्याप्त कारण ना हो कि न्याय के उद्देश्य के लिए आवश्यक है। और ऐसा लिमिट कितनी दी गई कि एक वर्ष के अंदर निपटाने का प्रयास करना है, ठीक है। अपने पूर्ववर्ती द्वारा अभिलिखित की गई साक्ष्य पर पीठासीन न्यायाधीश द्वारा कार्रवाई का किया जाना। अगर अपने पूर्व पीठासीन, मतलब इसका मतलब ये होता है, जैसे मान लो कोई एक मजिस्ट्रेट इस पद पर पीठासीन था, उसका ट्रांसफ़र हो गया, दूसरा आ गया, तो जितनी भी साक्ष्य उसने ले ली उससे अब आगे बढ़ेगा वो, ठीक है। या तो आधी इसने ले ली, आधी उसने ले ली, तो ये नहीं कि अब फिर से शुरुआत करेगा, तो उसकी जो पुरानी कार्रवाई है उसको उसी को जो है आगे बढ़ाएगा और जो साक्ष्य ले लिए उसने उसी के आधार पर आगे कार्रवाई बढ़ाएगा, ताकि जल्दी हो, देरी ना हो। ठीक है, संपत्ति का अधिग्रहण, यह अध्याय बहुत ही इंपॉर्टेंट है इसमें। तो धारा तेरह कहती है संपत्ति का अधिहरण, अधिहरण माने सीज होना, संपत्ति को अपने कब्जे में ले लेना। तो जहाँ राज्य सरकार को प्रथम दृष्टया माना पहली नज़र में यह विश्वास करने का कारण हो जाता है कि ऐसे व्यक्ति ने अपराध किया है जो लोग पद धारण कर चुका है या धारण करता है। सबसे पहले इस अधिनियम के अंतर्गत कौन होना चाहिए? जो लोक पद यानी सरकारी पद कोई धारण करता हो या उस पर कर चुका हो, लोक सेवक है या लोक सेवक रह चुका है। ठीक है, तो राज्य सरकार भले ही विशेष न्यायालय ने अपराध का संज्ञान लिया हो या न लिया हो, इस अधिनियम के अधीन उस धन या संपत्ति के अधिग्रहण के लिए इसके बारे में राज्य सरकार को यह विश्वास है कि वह अपराध के द्वारा प्राप्त की गई लोक अभियोजक को प्राधिकृत अधिकारी को आवेदन देने के लिए प्राधिकृत कर सकेगी। तो लोक अभियोजक के लिए प्राधिकृत कर देगी गवर्नमेंट कि तुम जो प्राधिकृत अधिकारी है, ठीक है, उसके समक्ष आवेदन करो कि यह संपत्ति जो है इस आदमी ने सरकारी पद पर लोक सेवक होती है दुरुपयोग से कमाई है और इसको जो है सीज करो। ठीक है, तो ऐसा आवेदन दे सकता है वो। ठीक है, तो ऐसा आवेदन एक या अधिक शपथ पत्र संलग्न होंगे जिनमें उन आधारों का उल्लेख होगा कि क्यों हम ये सीज कराना चाहते हैं और क्या कितने की संपत्ति है, ये सब कुछ इसमें जो है ब्यौरे होंगे। ठीक है, ऐसी किसी धन या अन्य संपत्ति की तत्समय की अवस्थिति के संबंध में उपलब्ध कोई सूचना भी अंतर्विष्ट होगी और कोई सूचना भी दे देंगे कि कैसे कहाँ से हमने ये जानकारी जुटाई है। अधिहरण के लिए सूचना। तो दोस्तों, जब किसी भी व्यक्ति के खिलाफ ये आवेदन आता है कि उसकी संपत्ति का अधिहरण होना है तो उसको सूचना देना पड़ेगी कि भाई आपकी इतनी इतनी आय बताई गई है और आप अपनी आय बताएँ और ये बताएँ कि कहाँ कहाँ से आपने पैसा कमाया है। ये उसको मौका देना पड़ेगा, उसके मेरा मौका दिए कोई कार्रवाई नहीं होगी, कोई उसका सीज नहीं होगा और कम से कम तीस दिन की उसको सूचना देनी पड़ेगी। ज़्यादा भले हो जाए लेकिन तीस दिन से कम के पहले का कारण बताओ, नोटिस उसको जारी नहीं होगा। ये अधिहरण की सूचना इस धारा का सार यही है। इसके बाद आती है धारा पंद्रह। ठीक है, अब इसके बाद जो है धारा पंद्रह आती कतिपय मामलों में संपत्ति का अधिहरण, कतिपय मामलों में, कुछ मामलों में संपत्ति का संप्रहरण। धारा चौदह के अधीन जारी किए गए कारण बताओ सूचना के स्पष्टीकरण में यदि कोई हो तो उसके समक्ष उपलब्ध सामग्री पर विचार करने के पश्चात। देखो वहां पर अधिग्रहण के लिए आवेदन लगाया कि सीज करना है तेरह में, चौदह में उसको अपन ने नोटिस दिया, ठीक है, कि भाई कारण बताओ कर क्यों है। अब पंद्रह में अब उसने कोई स्पष्टीकरण दिया है या नहीं दिया है, तो इस पर विचार करने के बाद प्रभावित व्यक्ति को, प्रभावित व्यक्ति कौन है, जो जिसकी संपत्ति सीज होना है, जिस पर बदमाशी का भ्रष्टाचार का आरोप लगा है, तथा उस दशा में जहां प्रभावित व्यक्ति किसी अन्य व्यक्ति के माध्यम सूचना में निर्दिष्ट कोई धन या संपत्ति धारण करता हुआ ऐसे अन्य व्यक्ति को भी सुनवाई का युक्तियुक्त अवसर प्रदान करने के पश्चात प्राधिकृत अधिकारी युक्तियुक्त अवसर सुनवाई का प्रदान करने के पश्चात आदेश द्वारा।
निष्कर्ष अभिलिखित करेगा कि क्या प्रश्न का समस्या कोई अन्य धन या संपत्ति विधि विरुद्ध अर्जित की गई। तो अब अब फिर वो क्या करेगा कि अपना मत प्रस्तुत करेगा कि ये संपत्ति जो है गैर जो है कानूनी संसाधनों से प्राप्त की गई है या नहीं की गई है, ठीक है। जहाँ प्राधिकृत अधिकारी वह निर्दिष्ट करता है कारण बताओ सूचना में निर्दिष्ट कुछ धन या संपत्ति या दोनों अपराध के माध्यम से अर्जित किए गए हैं, किंतु यह धन या संपत्ति को विनिर्दिष्ट चिन्हित करने में समर्थ न होता तो प्राधिकृत अधिकारी के लिए विधिपूर्ण होगा कि वह धन या संपत्ति या दोनों विनिर्दिष्ट करे जो कि उसके सर्वोत्तम निर्णय के अनुसार अपराध के माध्यम से अर्जित किए धन या संपत्ति दोनों, ठीक है। और इसके हिसाब से जो है अभिलिखित करेगी कितना कितना आया है, बेईमानी से इसने कमाया है। जहाँ प्राधिकृत अधिकारी इस धारा के अधीन आशय का निष्कर्ष अभिलिखित करता है कि कोई धन या संपत्ति दोनों अपराध में अर्जित किए गए हैं, तब भी ऐसा माना जाएगा कि सब उल्लंघनों से मुक्त होंगे और राज्य सरकार को जो भी माना जाएगा कि अधिकृत हो जाएँगे, ठीक है। क्यों क्यों अधिकृत हो जाएँगे? क्योंकि भाई वो बेईमानी से कमाए हैं, ठीक है। परंतु अगर वो संपत्ति जो अधिग्रहित की गई है उसका बाजार मूल्य जमा कर देता है प्रभावित व्यक्ति, तो वो संपत्ति पर जो है अधिकृत नहीं होगी, ठीक है। संपत्ति तुम्हारे पास है, इतना पैसा जमा कर दो भाई, पचास लाख का मकान है आपका, पचास लाख जमा कर दो, ठीक है। ये है। अगर कंपनी के, के मतलब जो शेयर वगैरह है, शेयर अधिकृत हुई है, मान लो जैसे बीस लाख के शेयर हैं किसी कंपनी के और वो गवर्नमेंट को शेयर खरीद लेते भाई क्योंकि इसने, और तो वो शेयर जैसे ही वो अधिकृत हुई है तो वो किसके, राज्य सरकार के नाम पे तुरंत हो जाएँगे, उसका जो भी प्रॉफिट होगा राज्य सरकार को जाएगा, ठीक है। आदि धारा पाँच इस अध्याय के अधीन धन या संपत्ति दोनों का अधिग्रहण की प्रत्येक कार्यवाही धारा पंद्रह की धारा एक के अधीन सूचना तामील की जाने तारीख से छह माह की कालावधि के भीतर निपटाई जाएगी। सूचना प्राप्त होने की छह माह के भीतर, ठीक है। संपत्ति अधिग्रहण की जो कार्रवाई है तो पंत वो छह माह के अंतर्गत, वहाँ पर पूरा मामला कब निपटाने की बात हो रही थी, एक वर्ष के भीतर। और यहाँ पर ये संपत्ति के संबंध में जब आ, सीज करने का आवेदन दिया गया तो छह माह के अंदर जो है निपटाने का काम करना है, ठीक है। इस उपधारा छः, इस धारा के अधीन पारित अधिग्रहण का आदेश अपील यदि कोई हो पारित आदेश के अधीन रहते हुए धारा सत्रह के अधीन अंतिम होगा और किसी न्यायालय में प्रसंगत नहीं किया जाएगा, ठीक है। ये क्या हो जाएगा, अगर अपील नहीं है तो उसकी दशा में अंतिम हो जाएगा, अन्यथा की स्थिति में अपील में जो होगा वो मान्य होगा। अंतरण का आकृत और शून्य हो जाना, तो दोस्तों जब संपत्ति जो है अधिग्रहित हो जाती है, ठीक है, जहां धारा चौदह के अधीन सूचना जारी की जाने के पश्चात उक्त सूचना में निर्दिष्ट कोई धन या संपत्ति दोनों किसी भी तरीके से अंतरित किया जाता है, वह ऐसा अंतरण इसका मतलब यह है दोस्तों, आप समझने का प्रयास करें, आराम समझ में आ जाएगा कि जब आपको सूचना मिली कि भाई ये संपत्ति जो है आपकी अधिकृत होना है, आप कारण बताओ नोटिस जारी करना है, तब ऐसी स्थिति में जो है आपको क्या करना पड़ेगा, आपने कोई अंतरण कर दिया उसका, तो वो जो है अंतरण अकृत या शून्य माना जाएगा। मतलब शून्य कैसा माना जाएगा, वो वॉइड माना जाएगा, उसका कोई भी प्रभाव नहीं होगा, जिस व्यक्ति को भी मिलेगा उसको वापस करना पड़ेगा। अपील, अपील कहाँ होगी, ठीक है, तीस दिन के भीतर उच्च न्यायालय में अपील होगी। अगर कोई विशेष पक्षकार है, किसी को लगता है कि उसके साथ गलत फैसला हो गया है तो, लेकिन अगर तीस दिन से लेट हो जाता है तो भी न्यायालय उसको युक्त युक्त अगर अवसर प्राप्त होता है, लगता है कि हाँ ये लेट हो गया किसी कारण से, तो बाद में भी वो कर सकता है। और दोनों पक्षकारों को उचित सुनवाई का अवसर प्रदान करने के बाद ही अपील में कोई आदेश पारित होगा, ऐसा दो धारा कहती है। ठीक है, उपधारा तीन कहती है, उपधारा एक के दिन की गई कोई अपील उसके किया नहीं तारीख छः माह की कालावधि भीतर निपटाई, छः माह की कालावधि के भीतर अपील निपटाई जाएगी। ठीक है, और इसका आदेश यदि कोई अपील में पारित किया जाता है तो अपील का निपटारा बेहतर कालावधि के परे प्रवृत्त नहीं होगा। ठीक है, अगर देखो छः महीने का है तो छः महीने से बंधा तो है नहीं, वो बाहर भी जा सकता है, एक साल दो साल भी लग सकते हैं, लेकिन अगर उसने कोई स्टे आर्डर इसमें जारी किया है तब फिर छः माह के अंदर ही इसको निपटाना जो है पड़ जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे अब हम देखेंगे, यहाँ पे धारा अठारह है, ये प्रिंट मिस्टेक हो गया थोड़ा, धारा अठारह कब्जा लेने की शक्ति। तो जब कोई भी ऐसी अधिघोषणा हो जाती है सब जांच के पश्चात की आ, मतलब ये संपत्ति सरकार को अधिकृत होनी है, तो तीस दिन के अंदर ऐसा सूचना तामीली से तीस दिन का समय दिया जाएगा कि आप जो है संपत्ति अधिकृत कर दें और सरकार को सौंप दें। लेकिन अगर कोई व्यक्ति सरकार उसमें मकान में रह रहा है या वाहन है चलाना चाहता है, उसको अपने पास रखना चाहता है, तो बाजार मूल्य पर उसको जो है कीमत जमा कर दे और वो उसका जो है उपयोग कर सकता है। ठीक है, और अगर कब्जे में देने से इनकार करता है तो प्राधिकृत जो अधिकारी है वो आवश्यक बल का प्रयोग कर सकता है और ले सकता है। ठीक है, और पुलिस अधिकारी की सहायता भी ले सकता है। तो अधिकृत धन या संपत्ति की वापसी, तो वापसी कब की जाएगी? ठीक है, तो वापसी दोस्तों दो तरीके से होगी। ठीक है, तो वापसी कब होगी? जैसे मान लो सरकार ने कोई भी आ, कोर्ट में नहीं चल रहा है केस और पहले ही अधिकृत कर ली, और मान लो उसने विशेष न्यायालय ने उसकी ट्रायल हुई दोष मुक्त कर दिया, तो उसकी संपत्ति वापस करनी पड़ेगी, या उच्च न्यायालय ने अपील में उसको दोष मुक्त कर दिया तो उसकी वापस करनी पड़ेगी। और कोई संपत्ति ऐसी है जो वापस नहीं कर सकते, नष्ट हो गई है या विक्रय कर दिया था उसका या कुछ भी ऐसा था, तो फिर उसको पाँच परसेंट वार्षिक दर से उसको ब्याज भी देना पड़ेगा और पैसा वापस करना पड़ेगा।
अध्याय चार आता है, प्रकीर्ण बचा हुआ भाग को हम प्रकीर्ण कहते हैं। विवरण में त्रुटि के कारण सूचना आदेश का अविधिमान न होना। अगर विवरण में कोई सूचना त्रुटि होती है, कोई गलती होती है भूलवश, तो उसका आदेश पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। धारा बीस होती है, लिपकी टुकी कई प्रकार की त्रुटियाँ हो जाती हैं। अधिनियम का किसी अन्य विधि के अतिरिक्त होना, इसका मतलब समझते हैं दोस्तों आप? इसका मतलब है कि अगर कहीं और उस व्यक्ति को किसी अन्य अधिनियम के अंतर्गत अगर सजा का प्रावधान है कार्रवाई की, तो वो अलग होगी और ये अलग होगी। ये नहीं माना जाएगा कि ये हो गई है तो अब वो जो है नहीं होगी, ठीक है। अन्य कार्रवाइयों का वर्जन, धारा बाईस जो कहती है कि अगर धारा नौ, सत्रह या पंद्रह के आदेश के विरुद्ध कोई संपत्ति सीज की जाती है या उसको सरकार अपने पास ले लेती है तो उसका कोई सिविल या क्रिमिनल कोई कार्रवाई किसी न्यायालय में नहीं चलेगी, ठीक है। विशेष न्यायालय में उसका फैसला होगा। अगर वो दोष मुक्त पाया जाएगा तो उसकी वापस कर देगी, नहीं तो सीज तो हो ही गई है, उस पर कोई सूट किसी अन्य सिविल न्यायालय में जो है या अन्य विधिक कार्रवाई जो उसमें जो है नहीं आएगी, कोई बाद बाद माने सिविल, ठीक है, या अधिक विधिक कार्रवाई माने क्रिमिनल प्रोसीडिंग जो है उसके विरुद्ध नहीं होगी। सद्भावपूर्वक की गई कार्रवाई संरक्षण धारा तेईस में अगर कोई सद्भावपूर्वक कोई काम करता है तो उसको संरक्षण दिया जाएगा, उस पर कोई केस दायर नहीं किया जाएगा। नियम बनाने की शक्ति किसको है भैया? तो नियम बनाने की शक्ति है राज्य सरकार को, आप सभी जानते हैं, ठीक है। अध्यारोही प्रभाव मतलब अगर कोई टकराव यहाँ पे हो जाता है किसी अधिनियम से इसका, तो ये ये जो है इसका अध्यारोही प्रभाव होगा, ये पावरफुल होगा। कठिनाइयों को दूर करने की शक्ति राज्य सरकार को है, दो वर्ष तक जो है, और ये ऐसा चलता रहा, ठीक है। इस तरीके से हमने इस अधिनियम को पढ़ा। अब फटाफट हम इसके प्रश्न देख लेते हैं, क्योंकि प्रश्न देखने से दोस्तों क्या होगा कि हमें काफ़ी सहूलियत हो जाएगी। मध्य प्रदेश विशेष न्यायालय अधिनियम 2011 का अधिनियम संख्या क्या है? तो दा ऑप्शन सही है, आठ है इसका, ठीक है। मध्य प्रदेश विशेष न्यायालय अधिनियम 2011 को राष्ट्रपति की अनुमति प्राप्त हुई, तो अनुमति प्राप्त हुई माने ये बना सात फरवरी 2012 को इसको जो है अनुमति प्राप्त हुई, ठीक है। मध्य प्रदेश न्यायालय जो अधिनियम है वह राजपत्र में का प्रकाशित हुआ, तो इसकी डेट दस फरवरी 2012 को, ठीक है। इसका उद्देश्य क्या है? तो उद्देश्य इसके तीनों हैं, विशेष न्यायालय का गठन करना, अपराधों के कतिपय वर्ग का त्वरित विचारण करना और अपराध में अंतर्गत संपत्तियों का अधीन करना, ये सभी। तो डी ऑप्शन इसका जो है सही हो जाएगा। तो इस तरीके से चौथे का डी ऑप्शन सही है, ये मैं आपसे कह सकता हूँ। अगला है मध्य प्रदेश विशेष न्यायालय अधिनियम 2011 कब प्राप्त हुआ? तो 15 फरवरी 2012 से यह लागू है, प्रवृत्त है। अगला है मध्य प्रदेश विशेष न्यायालय अधिनियम 2011 की धारा दो का के अनुसार इस अधिनियम में अधिनियम शब्द से दो तक है, भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठासी, यानी बी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। मध्य प्रदेश विशेष न्यायालय अधिनियम 2011 की धारा चौदह के प्रयोजन के लिए प्राधिकृत अधिकारी से अभिप्रेत है, उच्च न्यायिक सेवा का कोई सेवारत अधिकारी, सी ऑप्शन सही हो गए। जो सेशन न्यायाधीश या अपर सेशन न्यायाधीश हो यह रह चुका हो, ठीक है।
इसके बाद अगला आठवां प्रश्न आता है, मध्य प्रदेश विशेष न्यायालय अधिनियम 2011 संहिता से अभिप्रेत है, तो बी ऑप्शन सही है, दंड प्रक्रिया संहिता उन्नीस सौ तिहत्तर सी आर पी सी इसके अंतर्गत आती है। मध्य प्रदेश विशेष न्यायालय अधिनियम 2011 के अधीन किसी अपराध के संबंध में घोषणा से अभिप्रेत है, नंबर आ ऑप्शन सही है, जो धारा पाँच के अधीन की जाती है। ठीक है, प्रश्न नंबर आता है दस, इकतालीस प्रश्न है, घबराइएगा नहीं, पाँच मिनट में करा दूंगा। मध्य प्रदेश विशेष न्यायालय अधिनियम 2011 में अभिव्यक्त अपराध परिभाषित किया गया है धारा दो एक इंगा में। ठीक है, इसके बाद आता है मध्य प्रदेश विशेष न्यायालय अधिनियम 2011 विशेष न्यायालय से अभिप्रेत है, निम्नलिखित में से किस धारा के अधीन गठित किया गया है, तो धारा तीन इसका ऑप्शन सही है, आ ग्यारह का सही हो जाता है। बारह आता है आपका मध्य प्रदेश विशेष न्यायालय अधिनियम 2011 की धारा तीन के अधीन उल्लिखित विशेष न्यायालय की स्थापना का प्रयोजन क्या है, तो अपराध का तुरंत विचारण, सी ऑप्शन इसका सही हो जाता है। अगला है मध्य प्रदेश विशेष न्यायालय अधिनियम 2011 के अधीन विशेष न्यायालय की स्थापना करेगी राज्य सरकार, डी ऑप्शन सही हो जाता है। मध्य प्रदेश विशेष न्यायालय अधिनियम 2011 के अधीन कितने विशेष न्यायालय की स्थापना की जाएगी, तो जितनी संख्या की आवश्यकता पर्याप्त हो उतना वो कर सकती है। ठीक है, कोई दिक्कत की बात यहाँ पे नहीं है। ठीक है, आती है पंद्रह मध्य प्रदेश विशेष न्यायालय अधिनियम 2011 के अधीन विशेष न्यायालय की अध्यक्षता किसके द्वारा की जाएगी, तो उच्च न्यायालय की सहमति से जो राज्य सरकार द्वारा अध्यक्ष नियुक्त किया जाएगा उसके द्वारा की जाएगी। आता ही आता प्रश्न नंबर सोलह, मध्य प्रदेश विशेष न्यायालय अधिनियम 2011 के अधीन ऐसा कोई व्यक्ति किसी विशेष न्यायालय के अधीन न्यायाधीश के रूप में न्याय निर्दिष्ट नाम निर्दिष्ट किए जाने के लिए अर्हत नहीं होगा जब तक कि, ठीक है, वह क्या है कि दोनों उच्चतर न्यायिक सेवा का सदस्य भी न रहा हो और ऊपर से क्या है कि कोई सत्र न्यायाधीश या अपर सत्र न्यायाधीश हो या न रहा हो। ठीक है, इस तरीके से अगला प्रश्न है सत्रह नंबर का प्रश्न, मध्य प्रदेश विशेष न्यायालय अधिनियम 2011 के अधीन विशेष न्यायालय ऐसे मामलों का संज्ञान लेगा, उनका विचारण करेगा जो उसके समक्ष संचित किए जाते हैं और धारा दस के अधीन अंतरित किए जाते हैं, दोनों ही ये है, तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा क्योंकि आ और बा दोनों सही हैं। मध्य प्रदेश विशेष न्यायालय अधिनियम 2011 की धारा पाँच दो के अधीन राज्य सरकार द्वारा इस धारा के अधीन की गई घोषणा को, ठीक है, किसी भी न्यायालय में प्रश्नगत नहीं किया जाएगा, ऑप्शन सही है। दोस्तों आप भी ऑप्शन मिला लेना, अगर कहीं गलत लगे तो टोक देना क्योंकि मैं भी इंसान हूँ, गलती सबसे हो सकती है। मध्य प्रदेश विशेष न्यायालय अधिनियम 2011 की, ठीक है, धारा पाँच के अधीन घोषणा कर दी जाने के पश्चात उस अपराध के संबंध में कोई अभियोजन किसी विशेष न्यायालय में ही जो है संचित किया जाएगा, तो बी ऑप्शन इसका दोस्तों सही हो जाता है। ठीक है, अगला है, अगले को पढ़ेंगे, जहां धारा पाँच के अधीन कोई घोषणा किसी ऐसे अपराध के से संबंध जिसके संबंध में पहले अभियोजन संचित किया चुका है। दोस्तों इसमें यह है कि अगर कोई घोषणा होने से पहले कि ये जो है अपराध विशेष न्यायालय में इसका विचारण होगा तो वो कहीं भी और न्यायालय में संचित हो गया है, लंबित है, तो वो तुरंत क्या होगा, ठीक है, वो अंतरित हो जाएगा, किसको, विशेष न्यायालय को अंतरित हो जाएगा। तो ऑप्शन इसका सही है बीस का। ठीक है, बीस का आ। इक्कीस आता है, मध्य प्रदेश विशेष न्यायालय अधिनियम 2011 की कौन सी धारा में ऐसे व्यक्ति का जिसने कथित रूप से मुख्य आरोपी षड्यंत्रकर्ता दुष्कर्म इत्यादि के रूप में वह अपराध किया है, उसका संबंध धारा पाँच के अधीन घोषणा की गई संयुक्त विचारण उपबंधित धारा सात में ये प्रावधान किया गया है। अगला है बाईस, मध्य प्रदेश विशेष न्यायालय अधिनियम 2011 की धारा आठ के अधीन विशेष न्यायालय संहिता द्वारा बेहद निम्नलिखित कौन सी प्रक्रिया का अनुसरण करेगा? तो जो मजिस्ट्रेट के समक्ष वारंट मामले की प्रक्रिया है उसको करेगा, तो बी ऑप्शन इसका सही हो जाता है। ठीक है, मध्य प्रदेश विशेष न्यायालय अधिनियम 2011 की धारा आठ दो के अनुसार विशेष न्यायालय के समक्ष अभियोजन संचालित करने के लिए व्यक्ति समझे जाएंगे, कौन समझे जाएंगे? लोक अभियोजक जो है समझे जाएंगे। ठीक है, अब हम जो है आगे इसको पढ़ते हैं। ठीक है, तो विशेष न्यायालय के किसी निर्णय और दंडादेश पर अपील की जाएगी तथ्यों और विधि दोनों पर, तो सी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। दो मिनट का काम हो रहा है दोस्तों। विशेष न्यायालय के किसी निर्णय और दंडादेश के विरुद्ध अपील की जाएगी उच्च न्यायालय को, आज का सही आंसर हो जाएगा। मध्य प्रदेश विशेष न्यायालय अधिनियम 2011 की धारा नौ के अधीन विशेष न्यायालय के निर्णय और दंडादेश के विरुद्ध अपील प्रस्तुत की जाएगी तीस दिनों के भीतर, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। उच्च न्यायालय तीस दिनों की बृहद कालावधि के अवसान के पश्चात कोई अपील स्वीकार कर सकता है, बिल्कुल कर सकता है, और तो डी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा अगर उसे ये लगता है कि इसके पास पर्याप्त कारण है कि ये लेट क्यों हुआ है। ठीक है, अट्ठाईस मध्य प्रदेश विशेष न्यायालय दो हज़ार जो ग्यारह है, इसकी धारा दस के अधीन कौन मामलों को ट्रांसफर कर सकता है? तो उच्च न्यायालय ही मामलों को ट्रांसफर कर सकता है, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। उनतीस मध्य प्रदेश विशेष न्यायालय अधिनियम 2011 की धारा ग्यारह के अधीन कितने स्थगन अनुज्ञेय हैं? तो कोई ऐसी आवश्यकता नहीं है। ठीक है, तीस विशेष न्यायालय मा, मामले के विचारण को उसके संत किया जाने अथवा अंतरण की तारीख से एक वर्ष के भीतर निपटाने का जो है प्रयास करेगा। मध्य प्रदेश विशेष न्यायालय अधिनियम दो हज़ार ग्यारह की कौन सी धारा में अपने पूर्ववर्ती द्वारा अभिलिखित की गई साक्ष्य पर पीठासीन अधिकारी द्वारा कार्रवाई की जाना बंधित है? धारा बारह, ऑप्शन सही हो जाएगा बी। ठीक है, इसके बाद आती है बत्तीस नंबर का प्रश्न, मध्य प्रदेश विशेष न्यायालय अधिनियम दो हज़ार ग्यारह का अधीन संपत्ति के अधिग्रहण के लिए प्राधिकृत अधिकारी को आवेदन देने के लिए प्राधिकृत कौन कर सकेगा? राज्य सरकार, बी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। ठीक है, अगला आता है तैंतीस, मध्य प्रदेश विशेष न्यायालय अधिनियम 2011 की कौन सी धारा में संपत्ति के अधिग्रहण के लिए सूचना उपबंधित है? तो धारा चौदह इसका जो है सूचना से संबंधित है, ये ऑप्शन इसका जो है आपका सही हो जाएगा। ठीक है, अगला है, गलत हो सकता है दोस्तों, आप भी इसको मिला दे चलिएगा आप। ठीक है, मध्य प्रदेश विशेष न्यायालय अधिनियम 2011 की धारा पंद्रह तीन के प्रांत संपत्ति अधिग्रहित नहीं की जाएगी। ठीक है, अगर वो पैसे जमा कर देता तो बी, संभावना कम है गलत होने की, फिर भी इंसान हूँ एक बार मिला दे चलिएगा। ठीक है, बी ऑप्शन इसका जो है सही है।
आता है पैंतीस। मध्य प्रदेश विशेष न्यायालय अधिनियम 2011 के अध्याय तीन के अधीन धन या संपत्ति या दोनों का अधिग्रहण की प्रत्येक कार्रवाई निपटाई जाएगी छह माह के भीतर, भी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। संपत्ति के अधिग्रहण के लिए प्राधिकृत अधिकारी के आदेश विरुद्ध अपील प्रस्तुत की जा सकेगी उच्च न्यायालय को, यहाँ पर भी उच्च न्यायालय को ही अपील होगी, ऑप्शन जो है इसका सही हो जाएगा। हाँ, संपत्ति के अधिग्रहण के लिए प्राधिकृत अधिकारी के आदेश विरुद्ध अपील प्रस्तुत की जा सकेगी तीस दिन के भीतर, ठीक है। अड़तीस, मध्य प्रदेश विशेष न्यायालय अधिनियम 2011 की धारा सत्रह के दिन की गई कोई अपील निपटाई जाएगी छह माह के अंदर। उनतालीस, संपत्ति के अधिग्रहण के आदेश पश्चात कब्जा परिवर्तित किया जाएगा तीस दिन के अंदर, ठीक है, ऑप्शन सही हो जाएगा। अब दो प्रश्न और बचे हैं दोस्तों, बहुत अच्छे तरीके से पढ़ लो। मध्य प्रदेश विशेष न्यायालय अधिनियम 2011 की कौन सी धारा में अधिग्रहण या संपत्ति की वापसी है? तो ये धारा है आपकी उन्नीस, ठीक है। मध्य प्रदेश विशेष न्यायालय अधिनियम 2011 के प्रयोजनों को कार्यान्वित करने के नियम बनाने हेतु कौन सशक्त है? तो राज्य सरकार सशक्त है, ऑप्शन सही हो जाएगा। इस तरीके से दोस्तों हमने एक्ट पढ़ा और उसके सारे क्वेश्चंस लगाए। बहुत बहुत धन्यवाद अंत तक वीडियो देखने के लिए, बहुत बहुत शुभकामनाएं।